चीन का पालतू मालदीप आया घुटनों पर मांगने लगा माफी। नरेंद्र मोदी के लक्षद्वीप दौरे की सामने आई तस्वीरें और मालदीप को लग गई मिर्ची। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लक्षद्वीप को प्रमोट करने के बाद मालदीप के तीन मंत्रियों ने विवादित बयान दिए। नरेंद्र मोदी के ऊपर विवादित टिप्पणी के बाद भारत सरकार ने नाराजगी जाहिर की, जिसका परिणाम मालदीप को आर्थिक नुकसान के तौर पर उठाना पड़ रहा है। पूरे भारत के लोग मालदीप के लोगों की और मंत्रियों के खिलाफ बयानबाजी दे रहे हैं और एक्शन भी ले रहे हैं। पूरी खबर क्या है जाने विस्तार। प्रधानमंत्री कुछ दिन पहले लक्षद्वीप के दौरे पर गए थे, जहां पर मोदी जी ने समुद्र में डुबकी लगाई और बीच पर चहलकदमी की। मालदीप को यह देखकर बहुत ही बुरा लगा और वहां के तीन मंत्रियों ने नरेंद्र मोदी के खिलाफ टिप्पणी की थी, जिसके परिणाम स्वरूप भारत के विदेश ने मालदीप के हाई कमिश्नर को बुलाया और इसका जवाब मांगा। मालदीप की सरकार ने जवाब में अपने तीन मंत्रियों को निकाल दिया, क्योंकि मालदीप की अर्थव्यवस्था डगमगा गई है। मालदीप के एक कमाई का बड़ा हिस्सा पर्यटन से आता है, जो कि भारत ने बड़ा एक्शन लेते हुए एयरलाइन लाइटों की बुकिंग कैंसिल कर दी है। लक्षद्वीप के लिए ऑफर दिए जा रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ सेलिब्रिटी सेलिब्रिटी भी एक्शन में है। अमिताभ बच्चन ने भी जमकर लताड़ा है मालदीप के मंत्रियों को डोट और अक्षय कुमार ने उन टिप्पणियों को देखा जिसमें भारतीयों को लेकर कुछ गलत कमेंट किए गए हैं। हैरानी इस बात की है कि यह उसे देश में हो रहा है जहां भारत से सबसे ज्यादा पर्यटक जाते हैं। हम अपने पड़ोसियों के लिए अच्छे हैं, लेकिन बेवजह ऐसी नफरत क्यों? सलमान खान ने कहा, प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी को लक्षद्वीप के सफर सुंदर तट पर देखना बहुत कूल मिजाज है। सबसे अच्छी बात यह है कि यह हमारे भारत में है। जॉन अब्राहम भी बोले, भारत के कमल की स्वागत सत्कार की भावना और अतिथि देवो भवा का ख्याल, साथ ही विशाल समुद्री तट पर जाना लक्षद्वीप इसके लायक है। क्रिकेट के बादशाह सचिन तेंदुलकर ने भी निंदा की और लिखा, ऐसे सुंदर तटों और द्वीपों से संपन्न है हमारे अतिथि देवो भवा के विचार के साथ बहुत कुछ देखे जाने की जरूरत है। कितनी सारी यादें बनने के इंतजार में हैं। अब बात करते हैं मालदीप में हमारे कितने पर्यटक जाते हैं। 2018 में नब्बे हजार चार सौ चौहत्तर, दो हजार उन्नीस में एक करोड़ अस्सी लाख से ज्यादा, 2020 में तिरसठ हजार, इक्कीस में दो नौ एक शून्य शून्य शून्य, बाईस में दो लाख इकतालीस हजार और 2023 में दिसंबर तक एक करोड़ तिरानवे लाख छह सौ तिरानवे पर्यटक गए। आप भारत में इसका ऑप्शन है लक्षद्वीप।